तो साफधान इंडिया करतके क्यों इंडिया कि अऋडिया कि आपर्बस्टतर शजि़ youtube जो निकालो पुछ नियादी जो फोटोग्राफ सभी आपने देखे वो शालिनी और माधव सिंके थे जिनकी शादी एक साल पहले बड़ी धुमधाम से की गई थी मध्यप्रदेश स्रित माधव सिंकी पुष्टैनी हवेली में दोनों का रिसेप्शन किया गया और दोनों बहुत खुश भी थी पर इचानक ऐसा किया हुआ कि शादी के छे महीने बाद ही शालिनी कहीं गायब होगे जो लड़की कमरे में बंद थी वो शालिनी की छोटी बहन अंजली थी उसे इस तरह कैद करके क्यों रखा गया था किसने कैद किया था उसे जब ये राज खुलेगा तो आप हैरान रह सम्धी जी तक्रिबन साल भर होने को आया जब से शालिनी भाग मेरा मतलब है कि जब से वो लापता हुई है हम सब के लिए ये वक्त बहुत दुख दे रहा है पर सबसे ज्यादा सहा है माधों ने बहुत प्यार करता था माधों शालिनी से देखा आपने खुद को पूरी तरह शराब में डुबो दिया है माधों ने शालिनी को तो भूल नहीं पाया और ये शराब गले पड़ गए मैं समझ सकता है इसलिए मैंने आपको बुलाया कि अब हम बड़ों को ही समझदारी दिखानी होगी मेरे पास एक प्रस्ता व्याब के लुग बसकर अंजली कितनी बार कहा अब साल भर होने को आया है भूल जाओ और अठरा साल जो मैंने दिखे साथ कुसा रहे हूँ उन्हें कैसे भूल जाओ मैं मेरी छोड़ी है क्या आप भूल भाई है दिखो क्या हर वक्त आपके दिमाग में ये सवाल नहीं आता कि अखिर दी के साथ हुआ क्या था उजे ये समझ मनी आता कि आप लोग इस बाग को डाल भी क्यों रहते हैं खुलकर बात क्यों नहीं करते आप लोग मुझ से अब आपी सम्हाली को तो फिल से शुरू हो गई है तो इसमें बुराई क्या है मैं अपनी दी को अच्छी तरह से जानती है वो कभी को गलत पाम करी नहीं सकती इसलिए वो क्यों और कैसे लापता हूँ ये मैं जानकर ही रहा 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 है तास अंजली बहुत हो चुका है हम तो हम लोग स्चाली ने का ज़ए और जब यूसे भूलना चाहते हैं तो माकर गवारे उसे कुरेत देती हो और आज जो कुछ जुआ उसके बाद को हमारे सोच्छ ने समझने की शक्ती भी चली कहीं क्यों क्यों हुआ है हुआ है हमारी अंजली का हाथ माधाओ के लिए अप हम दूसरी नहीं खोना चाहतें, आप मना कर दीजे नोंने, हमें नहीं करनी है ये शादी, मुझे करनी है, क्या, तुम्हें करनी है ये शादी, हाँ पाप, मुझे ये शादी करनी है, मैं तुम्हारी शादी उस विराने में कभी नहीं होने दूगा, मुझे माधव जीचु से अजली को यकीन ही नहीं था कि उसकी बहन शादी करने के बाद किसी के साथ भाग सकती है अजदाना खासता, अगर वो भागी भी थी, तो उसने दस मील तक पहला जंगल पैदल तो पार नहीं किया हुगी तो क्या किसी ने उसकी मदद की थी, क्या शाली जंगल पार भी कर पाई थी और अगर हां, तो फिर उसके बाद शाली की कोई ख़बर क्यों नहीं मिली ये सारे सवाल अंजली को रह रहकर जगजोड रही थी किसी तरह अंजली ने अपने माता पिता को इस शादी के लिए राजी कर लिये और अब वो उस हवेली की ओर बढ़ रही थी क्योंकि उसे यकीन था कि उसे अपनी बहन शालिनी के गुम्षदा होने का राज उस हवेली से ही मिलेगा ममी जी ये हवेली और कितनी दूर है यहां से तकरीबन दस मील और दूर है दस मील और शहर से इतनी दूर क्यों उस्टेनी हवेली है बेटा ध्यान रखना कहीं बाहर अकेले निकलने की कोशिश मत करना घना जंगल है हो जाने की पूरी गुंजाईश है पहले भी एक बार भुगत चुके है हम हम नहीं चाहते कि दो बार आ ऐसे कुछ समझ रही है ना और वैसे भी तुम एक बार पहले भी आ चुकी हो हवेली जी दी की शादी पर आई थी झाल, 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 हम को तुम्हें इंदिजार करना पड़ा है क्या हुआ तुम दो कि रही हो तुम रोकिव रही हो क्या तुम इशादी छे खुश नहीं हो एसी बाद नहीं है क्या मैं आपसे कुछ मांग सकते हैं? हाँ वक्त आप गलत मत समझें इस वक्त में जहां हूँ वो कभी मेरी दी का घर हुआ करता था आप उनके पती थे और राज अचानक से यह सब कुछ मुझे अज़स करने में थोड़ा सा वक्त चाहिए मैं चाहती हूँ कि मैं जब आपको अपना हूँ तो पुरे मन से अपना हूँ आपके लिए भी बहुत मुश्किल होगा यह सब कुछ आफ्टर आल आप शाले नेदी से बहुत प्यार करते थे तुम ठीक कह दियो अज़िया शादी हम दोनों के बहतर होगा हुआ हुआ तुम पुआ हुआ शादी हुआ शादी तुम कि अजबे कि अजबे जो मिली बडिर से कि अरिड़ stalाई मिल्स आप नहे भूम भी शेरिंग आपर लेकश मिल्स थाल किुंग यहुंहुआ। कि आपको कि इंप ऐना चाहरा प diff mattressर कि अचाँ उग सेध थे कि डिंप सेया वाँ कि आ ह अ गाहरा अ। सेली प्रोग कर दो कर दो भी अ है? कर दो दो, कर दो! कर दो, कर दो? खर आप मस्टे पहु जी! जंगली गुत्था है, घुषाया था हावेली बॉभा, खुषाया था हुवेली भी हमली ती थिए अधिनमने हैं कुछ दिन बाद जब अंदर सड़ेगा तो बड़ी आखात बनेगा तो बड़ी आखात बनेगा पूलों का रंग निखरेगा इसे अज़ी इसनी तेजीज कहा भागी जा एँ हूँ ऐसा लग रहा है ज़से कोई भूत देख लिए हो तुमने नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है वो मैं रस्वी घर जा लेए थी सुचा कुछ मदद कर अच्छा कुछ मदद कर अच्छा ठीक है जाओ नजर रखना इस पे कहीं इस बेवकूफ माली से ज्यादा बातें नकरेंगा मैं कुछ पदद कर दूँ आप क्यों करो की बहुजी यह हमारा काम है हम खुद कर लेंगे अरे लेकिन अब इस घर की बहु मैं हूँ न तो इस नाता यह मेरा भी काम हो है ना लाओ मैं काट देती हूं तुम कुछ और कर लो मैं एक बात पूछू जब शाले नी दी यहां थी तो क्या वो किच्छन में तुम्हारी मदद करती थी पता नहीं कुछ याद नहीं है हमें ऐसे कैसे याद नहीं है कौनसा बीस साल हो गए जो याद नहीं है एक साल भी नहीं हुआ है देखिए बीबी जी इस बारे में हमें कुछ पता नहीं है और ना ही हम आपसे इस बारे में कुछ बात करना चाहते हैं हमें हमारा काम करने दी मास यह बस मा यह जमना कहा रहती है देखो अंजली सबसे पहले तुम यह याद रखो कि तुम शेखावत परिवार की बभू हो इसलिए मुझे जब भी बुलाओगी मासा कहके बुलाओगी जी मास पीछे नौकरों के कॉर्टरस बने है बाहा रहती है आच मासा हमारा घर कितना बड़ा है और नौकर सिर्फ एक है घर बड़ा है पर लोग गिन के तीन है काम चल जाता है मासा मैं सोच रहे थी कि क्यों ना हम तीनों शहर के पास कहीं शिफ्ट हो जाए देखो अंजली यह शेखावतों की पुष्टेनी हवेली है यह माधव के पीता, दादा, परदादा और उससे पहले कि कई पिडिया यही जनमी है और यही शांतुई है हम ना तो पुष्टेनी रिवाज छोड़ सकते हैं ना तो पुष्टेनी घर, समझी? पारी मासा, वो, मैं आगे से ध्यान रखूंगी कुछ ही वक्में मैं बिल्कुल शाले नीदी की तरह बन जाओंगी मासा, तलना आप मुझे घर की चाबया दे दे देना किसलिए? वो मैंने देखा, घर के काफी सारे कमरों पर ताला लगा है काफी वक्ते बन पड़े होंगी सोचा थोड़ी सी साफसफाई कर लोगे कोई जरुद नहीं जतना घर खुला है हमारी जरुदों के हिसाब से काफी पर मासा, फुड़ी सी साफ सफाई कर लेंगे तो क्या बुरा है? मासा, दे दीजे ना, अखेर साफ सफाई में बुरा ही क्या है? माधव, तुम शायद भूल रहे हो कि हमारे यहां, बड़े एक बार जो भी कहते हैं, उनसे जबान लडाई नहीं जाती है. मैंने कहा नहीं, मतलब नहीं, समझे? क्या जरूरत थी उसकी सिफारिश करने की? जबके मैं कह चुकी थी, मैं उसे चाबिया देना नहीं चाहता. मुक्सान भी क्या है मासा, बल्कि आप के इस तरह मना करने से उसे शक जरूर हो जाएगा. कि आखिर कोई तो बात है जो आप मना कर रही हो. शक तो मुझे उस पर हो रहा है. आये हुए दो दिन नहीं हुए, और चाबिया चाहिए उसे? आप कुछ जादा ही सोच रही हूं, मासा. बच्ची है वो, उसके पास इतना दिमाग नहीं है. कुछ दिन बहु बहु खेलेगी, फिर ठके चाबिया आपके हवाले कर देगी. और पिर चाबिया कर ढूंडेगी भी क्या? जब पुलिस तक को कोई सुराग नहीं मिला, तो वो क्या ढूंड लेगी? वो घर में इधर उधर ताग जाग करें, मुझे बिल्कुल पसंदी है. वैसे भी उसे यहां ज्यादा रहना नहीं है, पर मैं देख रही हूं. तुम कुछ ज्यादा ही तरफदारी कर रहा हो इसकी. तो यह उसे दिल तो नहीं लगा बख्या हो? यह नहीं मासा, इसा कुछ नहीं है. नहीं है तो ही बहतर है. याद रखना वो यहां किसलिए लाई गई? नहीं मासा, कैसे बूल सकता हूं कि वो यहां क्यों आई? कि वो यहां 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 मैं कोड़ दीखे का पड़े अच्छा है लेकिन मुझे रेड और ब्लू जाद पसंद है रेड और ब्लू क्यों अरे एक तुम बोल्ड कालर है निखर के सामने आता है हुँ होले बोल्ड तेरा ही नमबर है समझी हाँ क्यों नहीं जब तुम लाइन से हटोगी तब आएगा ना मेरा नमबर अच्छा बच्ची यह बात है पादे जली है बिल्कुर्ट आप्ट बैट्स बीबी जी अमने खुदने उनको कपड़े बानते हुए देखा था दो सुट्टेश लगा रही थी उसके बाद हमने उनको कभी नहीं नहीं देखा है उसका मतलब दी यहां से भागना चाहते थी अगर फाग नहीं पाई उन्हें रोका गया था है हलो अनजली दी हाइ कैसी हो तुम सब छूठता अनजली सब दिखावा था शेखावा था वेली कीसान इन लोगों के पस कुछ भी नहीं है अनजली कुछ भी नहीं है सब कुछ कर्जे में डूबा हूँ है बो लो पाप से पापा से पैसाएट नहा चाहते है मुझे तो यह भी पता नहीं था कि इन लोगों ने पापा से चालीस लाख रूपिय दहज में लिये है अजली तुम पापा को पापा को एक पैसा भी मत देने देना तुम पापा को पचा ले ना तुम मुझे यह बताओ कि वोलो तुमें टौचा वाचा तो नहीं करते ना वो बूचे ले ने हलो हलो दी शाली दी हलो शालीनी के लापता होने से पहले यह उसका आखरी फोन था लाईयू कहिए कि शालीनी अंजली के सिवा और किसी को फोन कर ही नहीं नहीं पाई अंजली ने शालीनी के अवاز में छिपे दर्द को उसकी पीड़ा को सुना था महसूस किया था इसलिए वो शालीनी के किसी के साथ भाग जाने की बात पर यकीन नहीं कर पा रही थी उसे यकीन था कि उसकी बहन के साथ कोई ना कोई अंहोनी हुई थी और अब शालिनी के पैक की ये बैग मिलने से उसका ये यकीन और भी गहरा हो गया शालिनी किसी के साथ भागी नहीं थी लेकिन महज ये सुराग माधव सिंग को शक्क के दाएरे में लाने के लिए काफी नहीं था माधव जय वो जो कमरा बंथ पड़ा है वो आपका और शालिनी ती का हुआ अजली प्लीज मैं ये सब बाते याद नहीं करना चाहता है मैं भूल जाना चाहता हूं उस वक्त को मुझसे शालि के बारे में प्लीज बात पट्या करो तूट कर चाहता था मैं शालिनी के उसके इस तरह भाग जाने से मेरे दिल पर क्या भी थी है मैं बता नहीं सकता हुआ ये अंडर्स्टान्य शायद इसलिए ही मासा ने मुझे कम जाए हुआ है कि समझ तो अब आ रहा है मुझे कि सिर्फ मुझे ही ने सारी दुनिया को दी के बारे में छूट बोला है तुमने कि या सोच रहे हो अंगिली कि अए नहीं कि अच्छ नहीं अच्छ नहीं माधव जी आप नी बड़ी में पुरा दन क्या करते हैं कहीं आते जाते भी नहीं हमारी जमीन एकड़ों में फेली है उसन सभालना उसका पेपर वर्क अब देख ना पड़ता है सब कुछ नीचे सब अब तो अब ये सब कुछ मैं तो सोच रही थी कि आपको अच्छी तरह से समझ को और भी तो मैं चाहता हूं जली है कि हम लोग एक उसले को अच्छी तरह से समझ ले है कोया जाया है माली आजाया है ठीक है, मुझे भी लगता है यह सब कुछ, कमले में ही सही रहा हुआ अंजली के निए इस घर का रहस्य दिन बदिन गहराता जा रहा थी इस घर के लोगों के विवार से उसे डर सालगने लगा था एक कठोर सास, एक घरिलु नुवकरानी जो कुछ जानती थी लेकिन उसके बारे में बात नहीं करना चाहती थी एक विक्षिप्ट सामाली जिसका पौधे उगाने का धंगी कुछ निराला था इन सब बातों से अंजली पहले ही डरी हुई थी अब उसके सामने एक नई चुनोती थी माधव सिंह को अपने खरीब आने से रोकना था क्योंकि आसान काम नहीं था क्योंकि अंजली उसकी पत्नी थी और माधव सिर्फ अपना पती होने का अधिकार मांग रहा था इस मुसिबत से बचने के लिए अंजली ने अन्या रास्तर हुगा अंजली एए के वह क्यों खड़ी ओ शाली अंजली यह क्या मजाते है तुम्हें शाली के कबले क्यु महन रखे हैं तुम्हें पता हैं ना कि मैंशाली की यादों को भुलाना चाहता हूँ आपको शाले नहीं दी बहुत पसंद है इसलिए मैं उनकी तरह दयार हो पर आई मैं तो बस आपको खुश करना चाहती थी सोजाओ, सोजाओ, सोजाओ माधव ने तो कहा था कि इसी कमरे से वो सारे काम करते है बिस्निस वेंचर्स के लिए इसी रूम को आफिस बना कर रखा है लेकिन जब दी का फोन आया था मुझे तो उन्होंने कहा था कि ये लोग बिल्कुल दिवालिया हो चुके हैं कुछ भी नहीं है उनके पास इनका रोज का खर्चा कैसे जलता होगा इस कमरे में क्या प्रिस्निस करते है ये लोग किपसी आफ नहीडल क проблем कर पास कर दो, कर रोखना कर दो कर दो में डिनfa कर दो तुम यहाँ क्या कर रही हो आप यहां क्या कर रहे हैं हम देख रहे हैं आप हमेशा टाग जाग करती है यह वो भी कुछ ऐसा ही जोड़ती थी इससे पहले वो कॉन शाले नहीं थी यह नहीं बता उन्द को बदूंडती थी खुम घाय भावी तेको यह सब मेरे लिए जानना बहुत जरूरी है तुम्हें जो कुछ भी बता है तुम प्लीज मुझे बता दो यहां क्या हुआ था उनके साथ क्या किया है यह लोग उने शालिन नीदी के साथ वो जग गए हैं। उन्होंने आपसे हमें बात करने के लिए मने किया है। अगर उन्हें मालूम हो गया के हमने आपसे बात की हैं, तो मारते हैंगे। जाओ यहां से, जाओ! ठीक है, मैं जाते हूं। लेकिन कल मुझे दिन के समय मिल सकते हो। जब आसपास कोई ना हो। ठीक है, कल भुलवारी के पास। मालूम हुआ है, माली। कहाँ चला गया यह माली। क्या हुआ अचली? वहां आप गार्डेन में क्या करने गई थे? जी, जी, मुझे, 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 पूजा के लिए फूल चाहिए थे लेकिन पूल रखने के लिए आपके पास कोई बास्पेट वगर रथ होती ही नहीं एंस्पेक्टर, जा बक्वा सवाल पूछ रहे हैं आप? कत्न की वजा और सुराग ढूडने के बजाए आप मेरी पत्नी को नहाग परेशान कर रहे हैं आपको पता आप किस से बात कर रहे हैं? माधुष झी, शेखावत की पत्नी से बात कर रहे हैं आप माधुष झी, शान्त हो जाएगे, मैं तो यू ही है, एक रूटीन सवालाद कर रहा था हैंसे माधुष झी, आई इसरा बात कर रहे हैं, आई अजली बहे है डर गई थी, आई शेखावत कर रहे हैं अजली बहें डर गई थी, वो समझ चुकी थी कि माधव सिंग अपना राज छिपाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है एक रात पहले माली ने अजली से बात की थी, अर अगली सुबह उसकी लाश मिली अब अजली को यकीन हो गया था कि उसकी बहन के साथ जरूर कुछ बुरा हुआ है और वो ससुराल में नहीं, बलके निर्मम हक्त्यारों के बीच है, जो अपनी असलियत छिपाई रखने के लिए कुछ भी कर सकते हैं पापा प्रणाम जीदे रहो बेटा, और घर में सब ठीक है? हाँ, सब आपका अशिरवाद है पापा एक बात करने थी वो अफी तक जमीन के पेपर्स मेरे रहे राम ट्रांस्पर नहीं हुए है हाँ बेटा, वो पूर्ट में है, रजिस्ट्रेशन के लिए और उसमें नुचार दिन का वक्तो लगेगा इसली काम पूरा होगा मैं खुद तुम्हे आकर के देदूगा ने ने पापा, ऐसी कोई जल्दी नहीं है मैं तो इसली पुछ रहा था कि अगर इस मामले में आपको मैं रेक्ट जी हेल्प की दरवत होगी तो बताईएगा नहीं बेटा, मैं कोच सबाल होगा तुमस अपना खाल रखो और हाँ, अंजली कैसी है? बहुत खुश है पापा बार गार्डन में टेल रही है अभी इतने बड़े घर को समझने में फड़ा वक्त लग रहा है उसे आती तो बात करवाता हूँ मैं आपसे ठीक है पेटा, ख्याल रखिए अच्छा पापा, प्रणाम कितने दिन और? तो चार दिन और लगेंगे मासा, जब तक वो जमीन के पेपर्स मेरे नाम टांसफर नहीं हो जाते हैं तब तक इसे जिन्दा रखना ही पढ़ेगा इस बार काम अलब तरीके से करना होगा अब तक शालिनी की गुमशुत्ती की रिकॉर्ड बन नहीं हुए अगर ऐसे में दूसरा कांट पो गया ना इसका क्या करना है तो अपने बाफ सिपात हो इतो मासा एक काम करता हूं मैं इसे आपके कमरें लगा देता है और बाकी के इंतजामाद भी पुकता कर दो बचकर भागने में कामयाब नहीं होनी जाहिए वसब आप मुझ पर छोड़ दो मासा कभी कामयाब नहीं होने दोगा उसे यहां पे भी नेटवर्क नहीं आ रहा है अब तो पापा को लैंड लाइन से फोन करना पड़ेगा यह फोन का चरागे? जंगली कुत्ता है रात को घुसाया था है वेली बे हमीने ही से गोली मारी थी कुछ दिन बाद जब अंदर सड़ेगा तो बढ़ी आखात बनेगा फूलों का रंग निखरेगा इसने हम देख रहे हैं हमेशा क्राग करती रहती है वो भी कुछ ऐसे ही ढूंती थी इसने पहले जिसकली जाना नहीं उसका रास्ता पूछना कभी कभी नुकसान दे हो जाता एंजली ड़ी जादा होश्यारी दिखाने के चक्तर में तुमने कर लिया ना अपना नुकसान अब तुम यही रो कुम्हारा अदु में तुम्हारा उन्सेखो लख की वल्तों के ले उनकी ज़मीः के लिए मुझे भी मादा जादे हो तू मेरी बेहन के कातल हो तू यूके जいたना बहु किलाल हो तू तॢमारी आवाज इन हवेली की दिवारों से टकर तक कर शिल्व fuckin मरोगी तू तुम्हें इसी हवेली के अंदर मर्ना होगा मरो अबब कर दो आंद। पापा। कमस्ती क्यों नहीं हो तुम्हार्शी परजिए खजा है। तुम्हार एलगता है? तुम हाँ पस तेफ रह पाओगी? अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं अपने आपको जुन्दकी भर कभी माफ नहीं करता हूँगा अब अच्छी को अहसास हो रहा था कि अपने पिता की बात ना मान करो उसने कितनी बड़ी भूल की थी इतने निर्मम और कुर हत्यारों के सामने वो बिलकुल बेबस थी इतनी बेबस कि अपनी आभास भी अपने माता पिता तक नहीं पहुचा पा रही थी उसे लगने लगा था कि शायद अपनी बहन शालीनी की मौत के राज के साथ साथ वो खुद भी एक राज बन कर रह जाएगी वो जानती थी कि उसकी जिंदगी खत्रे में थी लेकिन उसे भागने का कोई रास्ता निज़र में आ रहा है चली गी लेकिन ऐसे कैसे चली गी कुछ तो कहा होगा क्या उसे पता नहीं था कि हम लोग आने वाले हैं बजार गई यह कुछ लाने के लिए बहुत एकसाइटेड है इस घर को फिर से डेकोरेट करने के लिए जमना भी गई है माधो की कार में हाँ मतलब बहुत दिनों से यहां बोर हो रही थी तो जाने की जित किये फिर हमने रोका नहीं और फिर पापा शादी के बाद आप लोग पहली बार यहां आ रहे थे तो अंजली ने सोचा की बाजार से आप लिए कुछ लेती है अब छोड़िये भी संधी जी आप तो जानते ही है आज कल के बच्चों को आप चाह पी लीजिए जी मादो बेटा इस जमीन के ट्रांसफर के पेपर है रेजिस्टर है देख लो अरे आपने करवाया तो ठीकी होगा इसमें देखने की क्या जरूरत है जी तो अब हमें आप इसाद दीजी हमें चलते हैं थोड़ी देल के लिए रुपते हैं नजी बस एक बार अंजली आए पिर बार-बार इतनी दूर आना तो नहीं होता है ना जी चलिए मैं तब तक हमारी स्टेट डिखा के लाते हैं अरे वा आपका बगिचा कितना संदर है यह पूल तो बहुत संदर है हमारा एक माली था सत्पाल बहुत मेहनत करता था हा मतलब एक एक्सिडेंट में चल बसा अब देख रहे हैं वहसा ही मेहनती और वफादार कोई माली मिल सकेते हैं माधो की कार तो यहीं खड़ी है वीर अनजली किस कार में गई कि अब बहुत देल हो गई है और घर पहुंचते पहुंचते तो रात हो जाएगी हम कल आते हैं अन्जली से मिलने के लिए ठीक है पपा जेए जी आई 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 सुनिये वो लोग तो कह रहे थे कि अन्जली कार में बसार गई है उनके पास तो एक ही कार है न हाँ पर क्यों मैंने पीछे गैरेज में एक कार देश होंगी है मुझे लगता है जरूर कुछ गरबढ है हम से जरूर कुछ चिपा रहे हैं लेकिन हम उनसे सीधे बात भी तो नहीं कर सकते क्या हुआ रूप क्यों गया है इनका कहना था कि माले मर चुका है और अंजली जम्रा के साथ बाजार गई है तो फिरी कांस से चिलका करके इशारा कौन कर रहा है क्या है मादो छिंग, हावेली को चार तरफ से घर लिया गया है अजली को फोर दो पहले कि अगया है थी भागी नहींदी पागी नहींदी जोगों ने दिक को बार नाला भाज़ों पैसो की लालाजब्यांटर रूने लीसो यह यह अचिकारत में दखना दीया जा यह लोग उझे में वार्ना चाथे उझे में बार्ना चाहते बीजूदा पिलिशन. गारी में बिठाओं, श्रीक. वरेंस्टीक रिपोर्ट से ये तो पता जल ही जाएगा कि शालीनी की मौत पैसे हुई लेकिन हम तुम से सुनना चाहते हैं, मादाौ सिंग, बता उसे क्यों मारेंगे? हमने उसे नहीं मारेंगे? यह हमारे खिलाफ कोई साजिश है. साजिश? देखो मादाौ सिंग, तुम जानते हो के पुलिस वालों के पास और भी तरीके होते हैं साजुगल वाने के, मैं नहीं चाहता हूँ उस तब तुम पर आजमाए जाए इसलिए बताओ, बताओ कि क्या हुआ था? अस्पेक्टर, शालिनी से शादी के वक्त हमें देह्ज में 40 लाग रुपए मिले थे, हमने उस पर दबाओ डाला कि वो अपने पिता से और पैसे लेकर आए, लेकिन उसने मना कर दिया, क्योंकि वो जान चुकी थी कि हम लोग तिवालिया हो चुके हैं, वो बागी होने लगी थी हमें और इसलिए एक रात था मने शालिना मासा से मैंने तुम्हे बचा लिया, लेकिन मुझ से तुम्हे कौन बचाएगा, लिया, अधारणा अधारणा शालिनी की हत्या के पीछे, दहेज का दानब निकला, एक लड़की जिसने दहेज के खिलाफ आवाज को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया और ये राज राज ही रह जाता अगर शालीनी की छोटी बहन अंजली ने हिम्मत दिखा कर सच तलाशने की कोशिश ना की होती अंजली ने ना केवल बहदुरी दिखाई बलकि बेहत समझदारी से अपने पिता को संकेत भी दिया अंजली सिंग और उसकी मा को दहेज उन्मूलन अधिनियम के साथ साथ शालेनी की हत्या के लिए IPC की धारा 302 के तहत दोशी पाया गया और दोनों को उम्रकैद की सजा सुनाई गया इसलिए रहिए सावधान दहेज के दानव से क्योंकि जो धन आप अपनी बेटी के सुखी देखते रहें साथधान इंडिया इंडिया फाइट सब्सक्राइब तो साथधान इंडिया